आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक bengali traditional sweet dish bhapa dahi। इस गर्मियों में आपका शरीर को ठंडक देने वाला इस मिठाई को आप सिर्फ तीन चीज़ों से आसानी से घर पर बनाकर खा सकते हो। और ये मिठाई बहुत ही हेल्दी भी है, बहुत ही यामी भी है। नमस्कार, cooking fanatic चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं संयुक्ता आपके साथ शेयर कर रही हूँ bhapa doi की recipe. तो चलिए देख लेते हैं कैसे bhapa doi बनाया जाता है। सबसे पहले एक छाकने के ऊपर एक कप, कॉटन का कपड़ा लिया है, रख देंगे, उसमें डाल देंगे 400 ग्राम मैंने दही लिया है। अब इसको इस कपड़े के ऊपर रख के हम इसे अच्छे से इस तरीके से मोड़ देंगे। इस तरीके से फोल्ड करके छकनी के ऊपर रख के हम इसे फ्रिज में 2 घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि दही का सारा पानी निकल जाए। देखिए 2 घंटे बाद मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, इसका पानी देखिए, दही का सारे पानी निकल गया है। इस मिठाई में दही का पानी निकालना बहुत ही ज़रूरी है, तभी हमारा मिठाई अच्छे बनेंगे। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें डाल देंगे 7 से 8 केसर के धागे को मैंने दूध में भिगो के रखा था, वो डाल देंगे 2 से 3 टेबलस्पून। इलायची पाउडर डाल देंगे 1 टीस्पून और कंडेंस मिल्क लिया है 200 ग्राम करीब, वो हम डाल देंगे। सारे सामग्री को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से आप इसको फेंट लेना। बहुत ही टेस्टी ये मिठाई बनते हैं और बहुत ही सॉफ्ट भी है। अच्छे से हमने इसको फेंट लिया है। देखिए मैंने केक का एक छोटा टिन लिया है, उसमें घी लगा रही हूँ। आपके पास स्टील का भी बर्तन हो, कोई भी बर्तन हो, उसमें आप बना सकते हो। तो उसमें अच्छे से घी लगा देंगे। अब डाल देंगे जो दही को मैंने फेंट के रखा था वो हम डाल देंगे।
अब हम इसमें थोड़ा सा बारीक काटा हुआ बादाम, केसर और पिस्ता मैंने चॉप कर लिया था, वो हम डाल देंगे। आपके पास अगर कोई भी ड्राई फ्रूट्स हो, वो आप थोड़ा बारीक चॉप करके इसमें डाल सकते हो। अब एक एल्यूमिनियम फॉइल लेंगे, इस तरीके से हम इसे ऊपर से अच्छे से लगा देंगे ताकि जो इसको हम स्टीम करेंगे तो इसका पानी अंदर तक ना जाए, इसलिए इसके इस तरीके से हम इसको कवर कर देंगे। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें डाल देंगे एक से डेढ़ कप पानी और एक स्टैंड रख देंगे। आपके पास अगर स्टैंड ना हो तो कोई भी छोटा वाला कटोरी आप रख सकते हो, उसके ऊपर आप केक टिन रख देना, क्या कोई भी आप जो बर्तन यूज कर रहे हो उसको रख देना और ढक ढक देना। ढक के आप मीडियम फ्लेम पर 20 से 25 मिनट आप इसको स्टीम होने देना। देखिए 20 मिनट बाद मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसका जो ऊपर वाला कवर है हम इसे निकाल देंगे। निकालने के बाद हम इसे ठंडा कर लेंगे। आप चाहे तो ठंडा करने के, ऐसे ही ठंडा करने के बाद आप इसे खा सकते हो, नहीं तो फ्रिज में रख के अच्छे से एक घंटे के लिए रख देना। ठंडा करने के बाद इसे आप खा सकते हो। आप चाकू के साथ थोड़ा साइड वाला हिस्सा इस, इस तरीके से निकाल लेना ताकि अच्छे से प्लेट में हम इसे निकाल सकते हैं। देखिए कितना अच्छे से हमारा bhapa doi रेडी है। अब ऊपर से फिर से हम बारीक काटा हुआ कुछ पिस्ता, काजू या आलमंड हम छिड़क देंगे। आपके पास जो हो ड्राई फ्रूट्स वो आप देना, लेकिन बारीक चॉप कर लेना तो खाने में अच्छा लगता है। बहुत ही यम्मी है ये मिठाई, बहुत ही स्वादिष्ट है, मुलायम है और इस गर्मियों में तो खासकर ये मिठाई बहुत ही अच्छा लगता है। ठंडा करके आप खाओगे तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं उन लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ना दबाना ना भूलें ताकि मेरा नया नया रेसिपी आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक तो अपना ख्याल रखना।